वैसे बच्चों, आप बुक में इस टॉपिक को पढ़ेंगे तो वहां पर लिखा है तुल्यकाली या भूस्थायी उपग्रह, यानी कि जियोसिंक्रोनस और जियो स्टेशनरी सैटेलाइट। तो हम लोग ये सोचते हैं कि जियो स्टेशनरी और जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट दोनों एक ही हैं। हालांकि दोनों का बेसिक प्रिंसिपल एक है, इसलिए दोनों को एक ही टॉपिक के अंदर दिया गया है। जिस प्रकार अभी हमने इस जियो स्टेशनरी सैटेलाइट के बारे में जाना, यानी भूस्थायी उपग्रह के बारे में जाना कि इसका परिक्रमण काल पृथ्वी के चारों ओर 24 घंटे का होता है। ये भूमध्य रेखा के तल पर ही चक्कर लगाता है। इसका घूर्णन अक्ष पृथ्वी के घूर्णन अक्ष पर ही होता है और पृथ्वी जैसे पश्चिम से पूर्व की ओर रोटेट करती है, ये भी पश्चिम से पूर्व की ओर ही रोटेट करता है। तो ऐसे ही सेम तुल्यकाली उपग्रह और जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट भी होता है। यदि इस सैटेलाइट को भी हम देखें तो ये भी पृथ्वी के किसी एक निश्चित भूभाग के सापेक्ष स्थायी ही होता है। पर दोनों में क्या फर्क है हम देखते हैं। जियो स्टेशनरी सैटेलाइट का पार्किंग कक्ष है वो भूमध्य रेखा के तल पर ही है, जबकि तुल्यकाली उपग्रह का जो पार्किंग कक्ष होता है वो इस जियो स्टेशनरी सैटेलाइट के कक्ष के कुछ इंक्लिनेशन पे होता है, या यूँ कहें कि ये भूमध्य रेखा के तल से कुछ इंक्लिनेशन बनाता हुआ होता है। और इसलिए जब ये पृथ्वी के चारों ओर रोटेट करता है तो पृथ्वी के एक निश्चित भूभाग से देखे जाने पर इस सैटेलाइट में नॉर्थ और साउथ का विस्थापन होता है। जैसे कि हम इस एनिमेशन के द्वारा समझ सकते हैं कि जब ये घूम रहा है तो 24 घंटे में पृथ्वी के साथ तो घूम जाएगा, पृथ्वी की एक सतह से देखें तो वो स्थायी नज़र आएगा, लेकिन एक चक्कर लगाते समय ये कभी उत्तरी गोलार्ध में नज़र आएगा और कभी दक्षिणी गोलार्ध में, और इस प्रकार इसकी पोजीशन में उत्तर और दक्षिण शिफ्ट होते नज़र आता है। पर यदि इसकी एक परिक्रमा हम देखें, यानी 24 घंटे में हम देखें, तो जिस समय में ये जिस स्थान पर प्रतीत हो रहा था, अगले दिन भी उस समय पे ये उसी स्थान पर, उसी ही लैटिट्यूड पर होगा। और इस तरह से हम देखें तो तुल्यकाली और भूस्थायी उपग्रह ये दोनों के बेसिक कॉन्सेप्ट तो एक है, पर फर्क इनकी स्थिति का होता है। अब आइए देखते हैं कि इन सैटेलाइट के क्या-क्या उपयोग हैं। पहला, वायुमंडल के ऊपरी सतह का अध्ययन करने में, क्योंकि ये पृथ्वी के चारों ओर निरंतर चक्कर लगाता रहता है, इसके कारण ये वायुमंडल की जानकारी इससे हमें प्राप्त होते रहती है।
अगला, मौसम की भविष्यवाणी करने में, क्योंकि ये पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाते रहता है तो हम देखते हैं कि एक निश्चित क्षेत्र पर ये ऊपर से पिक्चर ले सकता है, इसकी जानकारी दे सकता है कि किस जगह पर चक्रवात है, वायु का दाब किस तरफ अधिक है, और इस तरीके से हम मौसम का भी अनुमान लगा सकते हैं कि किस जगह पर बारिश होगी, किस जगह पर बारिश नहीं होगी, कहाँ बादल होंगे, और इस प्रकार मौसम की जानकारी इस सैटेलाइट के थ्रू हमें प्राप्त होते रहती है। अगला, संचार व्यवस्था में, क्योंकि ये एक निश्चित भूभाग के सापेक्ष स्थिर है और इस प्रकार हम देखें तो इस सैटेलाइट के ज़रिए जो संचार व्यवस्था है वो सुचारू रूप से चलेगी, क्योंकि ट्रांसमिशन और रिसीविंग की प्रक्रिया लगातार एक भूभाग के द्वारा की जा सकती है और इसलिए इसका उपयोग टीवी सिग्नल, टेलीफोन सिग्नल को ट्रांसमिट करने के लिए या रिसीव करने के लिए किया जाता है। अब अगला है पृथ्वी की आकृति का पता लगाने के लिए, क्योंकि यदि हमको पृथ्वी पे किसी निश्चित आकृति का पता लगाना है तो इस सैटेलाइट के ज़रिए, इससे प्राप्त पिक्चर के ज़रिए हम पृथ्वी की आकृति का भी पता लगा सकते हैं। इस सैटेलाइट की सहायता से उल्का पिंडों के बारे में भी अध्ययन किया जा सकता है और साथ ही ब्रह्मांड से पहुंचने वाली कॉस्मिक रेज का, किरणों के बारे में भी हम इस सैटेलाइट के ज़रिए अध्ययन कर सकते हैं। अब देखते हैं हम तुल्यकाली उपग्रह या भूस्थायी उपग्रह की कक्षा की त्रिज्या कितनी होनी चाहिए, मतलब इसको पृथ्वी की सतह से कितनी ऊंचाई पर अपने ऑर्बिट में पार किया जाना चाहिए। तो बच्चों, अभी हमने उपग्रह के परिक्रमण काल का सूत्र ज्ञात किया था। इसके अनुसार t बराबर
Two pi upon R root under R plus H cube upon G. अब दोनों पक्षों का वर्ग करने पर हमें मिलेगा टी स्क्वायर बराबर four pi square upon R square. यह स्क्वायर करने पर ये स्क्वायर रूट हट जाएगा और हमें मिलेगा R plus H cube upon G. यहाँ से हम r plus H cube बराबर लिख सकते हैं T square R square G upon four pi square. यहाँ पर हमने पक्षांतर किया और इस प्रकार r plus H बराबर होगा T square R square G upon four pi square power में वन बाई थ्री। यहाँ पर हमने दोनों पक्षों का घन मूल लिया है, यानी कि क्यूब रूट। अब यहाँ से h बराबर हमें प्राप्त होगा T square R square G upon four pi square power में one by three minus R. इसे हम समीकरण एक दे देते हैं। अब यहाँ पर सारे मानों को पुट करने पर हमें हाइट प्राप्त हो जाएगी। हम जानते हैं कि तुल्यकाली उपग्रह का परिक्रमण काल 24 घंटे का होता है, तो हम घंटे को सेकंड में चेंज करेंगे, तो हम लिखेंगे 24 into sixty into sixty second, क्योंकि एक घंटे में 60 मिनट होते हैं और एक मिनट में 60 सेकंड, और इसलिए 24 घंटे बराबर होंगे 86400 सेकंड। अब पृथ्वी की त्रिज्या में मालूम है 6.4 point four into ten to power six metre और जी का मान पृथ्वी की सतह के लिए 9.8 मीटर प्रति वर्ग सेकंड होता है। यह मान इस समीकरण में रखने पर हमें मिलेगा 86400 square into 6.4 into ten power six का square into 9.8 divided by 4 into 3.14 का square whole to the power one by three minus R की वैल्यू रखते हैं 6.4 into ten to the power six. और इस समीकरण के राइट हैंड साइड में गुणा एवं भाग करके हम इस समीकरण को सरल कर सकते हैं। सरल करने पर h बराबर हमें प्राप्त होगा 35.96 into ten to the power six metre और इसे हम लिख सकते हैं 35960 into ten to the power three metre या फिर 35960 किलोमीटर। सारे वैल्यूज को इस समीकरण में हल करने के बाद ये मान हमें प्राप्त हुआ है, पर आपको इस मान को याद रखना ही होगा क्योंकि तुल्यकालीय उपग्रह की पृथ्वी की सतह से ऊंचाई पूछी जाती है और पृथ्वी के तल से पार्किंग कक्षा की ऊंचाई लगभग 36,000 किलोमीटर होती है।
तो बच्चों, इस प्रकार इस डेरिवेशन से हमने देखा कि जो भूस्थायी या तुल्यकालीय उपग्रह होते हैं उनकी पृथ्वी की सतह से दूरी लगभग छत्तीस हजार किलोमीटर होती है। तभी वो अपने पार्किंग कक्ष में पृथ्वी का एक चक्कर लगाने में 24 घंटे लेते हैं, या यूँ कहें कि इसका परिक्रमण काल पृथ्वी के परिक्रमण काल के बराबर होता है। तो इस प्रकार हम तुल्यकालीय उपग्रह के लिए एक और शर्त लिख सकते हैं कि इसकी ऊंचाई पृथ्वी की सतह से छत्तीस हजार किलोमीटर होनी चाहिए, तभी इसका परिक्रमण काल 24 घंटे का होगा। अब हम एक ऐसा सैटेलाइट लें जिसका घूर्णन तल इस भूमध्य रेखा के तल के लंबवत हो, तो हम देखेंगे कि ये सैटेलाइट गति करते हुए पृथ्वी के दोनों ध्रुवों से गुजरता हुआ पृथ्वी की परिक्रमा करेगा और इसीलिए इस प्रकार के सैटेलाइट को हम पोलर सैटेलाइट या ध्रुवीय उपग्रह के नाम से जानते हैं। अब बच्चों, ध्रुवीय उपग्रह की पृथ्वी की सतह से ऊंचाई 400 से 800 किलोमीटर के बीच में होती है।
और जब हमने जियोसिंक्रोनस और जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स के बारे में पढ़ा तो हमने देखा कि यदि इसकी पृथ्वी की सतह से ऊंचाई छत्तीस हज़ार किलोमीटर हो तो ये 24 घंटे में एक चक्कर लगाता है और यहाँ इसकी पृथ्वी की सतह से ऊंचाई 400 से 800 किलोमीटर है। इसका मतलब ये है कि 24 घंटे में पृथ्वी के कई चक्कर लगा लेगी। और इस प्रकार यदि हम ध्रुवीय उपग्रहों की बात करें तो ये पृथ्वी के सभी भागों पर नज़र रख सकती है, क्योंकि हम देखते हैं कि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूर्णी गति कर रही है पश्चिम से पूर्व की ओर, और ये ध्रुवीय उपग्रह भूमध्य रेखा के तल के लंबवत गति कर रहे हैं। तो इस प्रकार पृथ्वी जब घूमेगी तो ये सैटेलाइट अपनी कक्षा में घूमते हुए पृथ्वी के सभी भागों पर नज़र रख सकते हैं। और यदि हम दो तीन पोलर सैटेलाइट का इस्तेमाल करें तो पूरी पृथ्वी का अच्छी तरह से अवलोकन किया जा सकता है, क्योंकि हम देखें कि ये पोलर सैटेलाइट 24 घंटे में पृथ्वी के कई फेरे लगा रहा है। इसका मतलब हम एक स्थान की जानकारी दिन के अलग-अलग समय पर प्राप्त कर सकते हैं। और इस प्रकार यदि हम पोलर सैटेलाइट की उपयोगिता देखें तो इसका उपयोग मिलिट्री में जासूसी करने के लिए भी किया जा सकता है। शत्रुओं पर नज़र रखने के लिए हम पोलर सैटेलाइट का इस्तेमाल करते हैं। साथ ही अवांछित भूमि के नक्शे बनाने में भी इन पोलर सैटेलाइट का इस्तेमाल किया जाता है। प्रदूषण के स्रोत कहाँ-कहाँ पर हैं, कौन-कौन से स्रोत हैं, इसका भी अध्ययन हम पोलर सैटेलाइट के ज़रिए ही करते हैं। साथ ही इन सैटेलाइट की सहायता से हम अकालग्रस्त क्षेत्रों का पता लगा सकते हैं। भूजल सर्वेक्षण के लिए भी पोलर सैटेलाइट का इस्तेमाल किया जाता है। और इस प्रकार पूरी पृथ्वी की जानकारी प्राप्त करने के लिए पोलर सैटेलाइट का इस्तेमाल किया जाता है। अब बच्चों, हम सैटेलाइट से जुड़े हुए अगले कॉन्सेप्ट के बारे में चर्चा करते हैं, सैटेलाइट की ऊर्जा, या फिर यहाँ से हम बंधन ऊर्जा की अवधारणा के बारे में चर्चा करेंगे। यदि कोई उपग्रह किसी ग्रह के चारों ओर परिक्रमा कर रहा है तो उस उपग्रह में अपनी ऊर्जा होगी। मान लीजिए एक उपग्रह पृथ्वी के चारों ओर गति कर रहा है। अब बताइए, इस उपग्रह में कौन-कौन सी ऊर्जा हो सकती है? क्योंकि ये पृथ्वी की सतह से कुछ ऊंचाई पर है, इसीलिए इसमें होगी स्थितिज ऊर्जा। साथ-साथ ये उपग्रह पृथ्वी के चारों ओर गति कर रहा है, तो गति के वजह से होगी इसमें गतिज ऊर्जा। तो इस प्रकार किसी भी उपग्रह की कुल ऊर्जा दो भागों में विभाजित की जा सकती है, स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा।
मान लीजिए पृथ्वी है जिसका द्रव्यमान हम m ले रहे हैं और इसकी त्रिज्या r, और ये उपग्रह है, इसका द्रव्यमान हम स्मॉल m से दर्शा रहे हैं। ये पृथ्वी की सतह से h दूरी पर स्थित है, यानी कि इस उपग्रह की जो कक्षा होगी उसकी त्रिज्या यदि हम r से दर्शाते हैं तो ये r बराबर r प्लस एच होगी। हम जानते हैं बच्चों कि उपग्रह को कक्षा में स्थापित करने के लिए उसे क्षैतिज वेग दिया जाता है। मान लीजिए हम इस उपग्रह को क्षैतिज वेग दे रहे हैं, इसकी दिशा इस प्रकार दर्शा रहे हैं और इसी के कारण इस उपग्रह पर इसी डायरेक्शन पर बल लगेगा, वो उपग्रह इसी डायरेक्शन में जाने का प्रयास करेगा। लेकिन इस पृथ्वी के कारण इस उपग्रह पर गुरुत्वाकर्षण बल भी काम कर रहा है, जिसकी दिशा पृथ्वी के केंद्र की ओर होगी और ये पृथ्वी इस उपग्रह को अपने केंद्र की ओर खींचने का प्रयास करेगी और इन दोनों के परिणाम के कारण ये उपग्रह इस प्रकार पृथ्वी के चारों ओर एक निश्चित वृत्तीय कक्षा पर गति करेगा। अब पृथ्वी के केंद्र से आर दूरी पर इस उपग्रह का गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा होगी u बराबर minus G M M upon R. ये हम लोग पहले भी गणना कर चुके हैं बच्चों, इसलिए मैंने डायरेक्ट फॉर्मूला लिख दिया है। अब इस उपग्रह की इसकी गति के कारण जो गतिज ऊर्जा होगी उसका फॉर्मूला होगा half M V O square, जहाँ वी ओ क्षैतिज कक्षीय चाल है। मतलब हमने इसे क्षैतिज दिशा में दिया था, लेकिन अब इस ऑर्बिट में घूमने का उसका चाल है।
उपग्रह की ऊर्जा, बंधन ऊर्जा की अवधारणा। किसी उपग्रह की स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा की योगफल को उसकी कुल ऊर्जा कहते हैं। मान लो यदि पृथ्वी का द्रव्यमान m, उसकी त्रिज्या r और उसके चारों ओर एक स्मॉल m द्रव्यमान का एक उपग्रह r त्रिज्या के वृत्तीय मार्ग में परिभ्रमण करता है, तब उपग्रह की स्थितिज ऊर्जा हो जाएगी u बराबर माइनस जी एम एम, यहाँ पर जो कैपिटल M है ये पृथ्वी का द्रव्यमान और स्मॉल m उपग्रह का द्रव्यमान, और r जो है ये पृथ्वी के केंद्र और उपग्रह के केंद्र के बीच की दूरी है स्मॉल r। तो स्थितिज ऊर्जा हो जाएगी u बराबर minus m capital G M capital M into small m by R, ये सूत्र हो जाएगा। ध्यान रखिए यहाँ जो उपग्रह की स्थितिज ऊर्जा का जो सूत्र है यह ऋणात्मक है।
क्योंकि जो उपग्रह की स्थितिज ऊर्जा होती है वह ऋणात्मक ही होती है। इसीलिए ऋणात्मक होती है कि जब उसमें हम उतनी ही ऊर्जा दें, मतलब कि अगर इसे हम plus G M M by R energy दें तो इसकी कुल ऊर्जा हो जाएगी ज़ीरो, प्लस माइनस ज़ीरो हो जाएगा और ये जो उपग्रह है वो अंतरिक्ष में चले जाएगा। तो उपग्रह की स्थिति ऊर्जा हमेशा माइनस में होती है, ये याद रखना है। अब हम मान लेते हैं कि उपग्रह का कक्षीय वेग भी ज़ीरो है तो उसकी गतिज ऊर्जा हो जाएगी। गतिज ऊर्जा का जो सूत्र है one upon two M V square, उसी सूत्र के हिसाब से उपग्रह की जो गतिज ऊर्जा हो जाएगी वो हो जाएगी कैपिटल के बराबर वन बाई टू उपग्रह का द्रव्यमान एम गुणित स्मॉल we zero square. यहाँ पर जो कक्षीय वेग भी ज़ीरो है उसका मान हो जाएगा, हमें पता है उसका मान होता है भी ज़ीरो बराबर under root G M by R plus H. G जो है सार्वत्रिक गुरुत्वीय नियतांक, एम जो है कैपिटल एम जो है वो पृथ्वी का द्रव्यमान, आर जो है वो पृथ्वी का त्रिज्या तथा एच जो है पृथ्वी की सतह से उपग्रह तक की दूरी। तो आर प्लस एच को कैपिटल आर और प्लस स्मॉल एच जो है नीचे में, उसके बदले हम स्मॉल आर ले लेते हैं, तो हमारे पास आ जाएगा under root G M by R. इस सूत्र को हम भी ज़ीरो की जगह रखेंगे तो भी ज़ीरो का स्क्वायर है तो under root G M by R का स्क्वायर होगा तो आ जाएगा जी एम बाई are. तो इस तरह से जो गतिज ऊर्जा होगी वो हो जाएगी के बराबर एक बटे दो G M M by R. तो ये उपग्रह की गतिज ऊर्जा हो गई और उपग्रह की स्थितिज ऊर्जा हमें पता है u बराबर minus G M M by R. तो उपग्रह की कुल ऊर्जा जो होगी वो स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा दोनों का योग होगी, तो कुल ऊर्जा हो जाएगी जिसे हम ई से प्रदर्शित करेंगे, तो ई बराबर यू धन के बराबर minus G M M by R plus one by two G M M by R. इन दोनों को, इन दोनों को जो है जब हल करेंगे तो हमें प्राप्त होगा ई बराबर minus G M M by two R. यदि पृथ्वी की सतह से उपग्रह की ऊंचाई एच हो तो हम स्मॉल are को capital R plus small H के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो कुल ऊर्जा हो जाएगी ई बराबर minus G M M by two into small R के बदले हम क्या लिखेंगे, ब्रैकेट में आर प्लस एच. तो इस तरह से उपग्रह की कुल ऊर्जा हो जाएगी ई बराबर minus G M M by two into R plus H.
तो बच्चों, इस डेरिवेशन से हमने देखा कि इतनी ऊर्जा से, यानी u बराबर minus G M M upon two R ऊर्जा से कोई भी उपग्रह पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा कर रहा है और यह इसकी न्यूनतम ऊर्जा है। यदि हमें किसी भी उपग्रह को अंतरिक्ष में भेजना हो, अंतरिक्ष में किसी भी वस्तु की या यूँ कहे उपग्रह की ऊर्जा कितनी होती है? शून्य। ये हम लोग पहले भी कैलकुलेट कर चुके हैं। तो अब इस उपग्रह को हमें अंतरिक्ष में भेजना हो, मतलब अब इसकी ऊर्जा को शून्य करना हो, इसका मतलब है इसकी ऊर्जा बढ़ानी होगी, क्योंकि अभी ये ऊर्जा ऋणात्मक है, शून्य करना है, इसका मतलब इसकी ऊर्जा को बढ़ाना होगा। और जब हम इसकी ऊर्जा को बढ़ाएंगे यानी ऊर्जा शून्य हो जाएगी, इसका मतलब ये उपग्रह अब अपनी कक्षा से हटकर अंतरिक्ष में पलायन कर जाएगा। और अभी इसकी ऊर्जा कितनी है? Minus G M M upon two R. यदि इसे मैं धनात्मक G M M upon two R ऊर्जा दे दूं, इन दोनों ऊर्जा का योग कितना हो जाएगा? शून्य। मतलब अब यहाँ पर इसकी नेट ऊर्जा हो जाएगी शून्य। इसका मतलब ये है कि अब ये उपग्रह पृथ्वी के चारों ओर कक्षा में गति नहीं करेगा, परिक्रमा नहीं करेगा, बल्कि ये इसके गुरुत्वीय क्षेत्र से पलायन कर जाएगा और हमेशा के लिए अंतरिक्ष में चला जाएगा। और इसी अवधारणा को हम बंधन ऊर्जा के नाम से जानते हैं। बच्चों, बंधन ऊर्जा वह न्यूनतम ऊर्जा होती है जिसे देने पर कोई भी उपग्रह ग्रह के गुरुत्वीय क्षेत्र को पार कर कर हमेशा के लिए अंतरिक्ष में पलायन कर जाता है। तो बच्चों, इस प्रकार पलायन ऊर्जा होगी धनात्मक G M upon two R. बच्चों, हमने न्यूटन के गति के तीसरे नियम से जाना कि यदि एक वस्तु दूसरे वस्तु पर बल आरोपित करती है तो दूसरा वस्तु भी पहले वस्तु पर बल आरोपित करेगा और ये दोनों ही बल एक दूसरे के विपरीत होंगे और मान में बराबर होंगे। वैसे ही यदि कोई व्यक्ति किसी तल पर खड़ा है तो वो तल पर एक बल लगा रहा है, फलस्वरूप उस तल के द्वारा भी उस व्यक्ति पर एक बल लगाया जाएगा और इसे हम प्रतिक्रिया बल कहते हैं, क्योंकि ये उस बल की ही प्रतिक्रिया होती है। एक्शन के अपोजिट रिएक्शन होता है और ये बराबर तथा विपरीत होती है according to Newton's third law of motion. तो इस प्रकार हम कहें कि किसी भी व्यक्ति का जो भार है एक्चुअली वो उसकी प्रतिक्रिया बल के कारण होता है। मतलब जितनी प्रतिक्रिया बल होगी उतना ही व्यक्ति को अपना भार महसूस होगा।
व्यक्ति का जो भार है वो तो रहेगा ही, लेकिन इस प्रतिक्रिया बल के कारण उसे भार का अनुभव होता है। एक्चुअली बच्चों, भार एक बल है। हम जानते हैं बच्चों कि द्रव्यमान वस्तु में पदार्थ की मात्रा होती है और वो मात्रा यदि सेम है तो वस्तु का द्रव्यमान भी सेम रहेगा। लेकिन यदि हम गुरुत्वीय त्वरण की बात करें तो गुरुत्वीय त्वरण के कारण ही कोई भी ग्रह वस्तु पर अपनी ओर एक आकर्षण बल लगाता है और उसी के कारण वस्तु को अपनी केंद्र की ओर आकर्षित करता है और उसी के कारण हम कहते हैं कि वस्तु पर भार होता है। पर एक्चुअली ये भार किस लिए महसूस होता है? क्योंकि जो बल व्यक्ति पृथ्वी के तल पर लगा रहा था तो पृथ्वी भी उसे उतनी ही प्रतिक्रिया देती है और एक विपरीत बल लगाती है, और जो प्रतिक्रिया बल होता है उसी के कारण ही किसी भी व्यक्ति का भार होता है। इसलिए तो जब कोई व्यक्ति लिफ्ट में अगर, अ, सफ़र कर रहा हो तो लिफ्ट के त्वरण के कारण, उसकी गति के कारण वही व्यक्ति का जो भार है वो अलग-अलग शो होता है। यदि लिफ्ट के अंदर हम एक वेट मशीन रख लें और उसके ऊपर हम खड़े रहें तो जब लिफ्ट स्टेशनरी रहती है, रुकी हुई रहती है, तो उस समय वस्तु का भार जो रहता है वो वही प्रदर्शित करता है जितना कि वेट मशीन में आता है। मतलब उस समय वस्तु का भार या व्यक्ति का भार mg के बराबर होता है। इसी के आधार पर हम चर्चा करेंगे कि किसी भी वस्तु का भार सैटेलाइट के अंदर कैसा होगा। बच्चों, शायद आपने सुना भी होगा कि सैटेलाइट के अंदर या स्पेस स्टेशन के अंदर यदि हम बात करें तो वहाँ भारहीनता की स्थिति होती है, यानी कंडीशन ऑफ वेटलेसनेस होता है, वस्तु का कोई भार ही नहीं होता। तो जनरली हम ये सोचने लग जाते हैं कि जो उपग्रह है, सैटेलाइट है, वो अंतरिक्ष में है और वहाँ पर पृथ्वी की ग्रेविटी काम करना बंद कर देती होगी, और यदि पृथ्वी की ग्रेविटी काम नहीं करेगी तो उस कंडीशन में वस्तु का भार ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि हम भार को क्या मान के चलते हैं, एक बल है जिसके कारण कोई भी वस्तु पृथ्वी के केंद्र की ओर आकर्षित होती है। और जनरली इसे हम W बराबर mg से डिनोट करते हैं, जहाँ m वस्तु का द्रव्यमान होता है और g पृथ्वी का गुरुत्वीय त्वरण है। ये किसी ग्रह की बात कर रहे हैं, उसका गुरुत्वीय त्वरण होता है। तो हम ये सोच रहे हैं कि अगर सैटेलाइट अंतरिक्ष में तो वहाँ पृथ्वी का गुरुत्वीय त्वरण काम नहीं कर रहा होगा, क्योंकि पृथ्वी का गुरुत्वीय क्षेत्र वहाँ पर खत्म हो चुका होगा और g बराबर शून्य होता होगा, इसीलिए व्यक्ति का भार भी शून्य हो जाता होगा। पर बच्चों, हमने देखा कि पृथ्वी से चंद्रमा की दूरी तीन लाख चौरासी हज़ार चार सौ किलोमीटर की है। और इतनी दूरी होने के बावजूद चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगा रहा है, क्योंकि पृथ्वी और चंद्रमा के बीच में गुरुत्वाकर्षण बल है और यह गुरुत्वाकर्षण बल ही चंद्रमा को पृथ्वी के चारों ओर घूमने के लिए पर्याप्त अभिकेंद्र बल दे रहा है। तो इतनी दूरी में पृथ्वी का गुरुत्व समाप्त नहीं हो जाता। और यदि हम स्पेस स्टेशन की बात करें, सैटेलाइट की बात करें, तो वो लगभग पृथ्वी की सतह से 400 मीटर की ऊंचाई पर ही स्थित है। और यही पावर स्टेशंस पर हम देखते हैं कि एस्ट्रोनॉमर्स जाते हैं और पृथ्वी के बारे में अध्ययन करते हैं, इस पावर स्टेशन से ब्रह्मांड के बारे में अध्ययन करते हैं। इसका मतलब वो स्पेसशिप में रहते हैं, इस पावर स्टेशन में रहते हैं। अब बताइए इस कंडीशन में वो वेटलेसनेस क्यों फील करते होंगे, जबकि वहाँ तो ग्रेविटी कार्य कर रही है।
उपग्रहों में भारहीनता की स्थिति। किसी वस्तु का भार किसी वस्तु द्वारा उस पर लगाए गए प्रतिक्रिया बल के कारण होता है। मतलब कि यदि हम पृथ्वी पर खड़े हैं तो हमारा जो भार है पृथ्वी द्वारा जो प्रतिक्रिया बल स्वरूप हम पे जो पृथ्वी प्रतिक्रिया बल लगाता है, उस प्रतिक्रिया बल के कारण एक भार हमें उत्पन्न होगा। यदि किसी विशेष परिस्थिति में प्रतिक्रिया बल का मान शून्य हो जाए तो व्यक्ति को अपना भार शून्य प्रतीत होता है और यही स्थिति जो है भारहीनता की स्थिति कहलाती है।
तो इसे हम इस डेरिवेशन के ज़रिए समझते हैं बच्चों। मान लीजिए ये हमारी पृथ्वी है जिसका द्रव्यमान हम m ले रहे हैं, एक उपग्रह हमने लिया है जिसका द्रव्यमान m से डिनोट कर रहे हैं। अब ये अपनी कक्षा में पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगा रहा है। इस कक्षा की त्रिज्या हम r ले रहे हैं। इस कक्षा की त्रिज्या r है, मतलब ये पृथ्वी की त्रिज्या और इस सैटेलाइट की पृथ्वी की सतह से ऊंचाई के योग के बराबर होगा, यानी r बराबर हम r plus H लिखेंगे। अब इस सैटेलाइट को पृथ्वी के चारों तरफ घूमने के लिए जो अभिकेंद्र बल मिल रहा है वो इस पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा ही प्राप्त हो रहा है। तो पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल होगा G M M upon R square और अभिकेंद्र बल है M V square upon R, जहां वी इस उपग्रह का कक्षीय वेग है। तो अब इन दोनों को बराबर कर देंगे हम, क्योंकि अभिकेंद्र बल गुरुत्वाकर्षण बल से ही मिल रहा है। अब यहाँ से हम देखें तो we square upon are बराबर हो जाएगा G M upon R square. बच्चों इसको हम समीकरण एक दे देते हैं क्योंकि इसको हम आगे यूज़ करने वाले हैं।
अब मान लीजिए इसी सैटेलाइट के अंदर एक व्यक्ति है जिसका द्रव्यमान m dash है। अब इस m dash पर भी पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल कार्य करेगा, जिसे हम G M M dash upon R square से डिनोट करेंगे। और इसी बल के कारण इस व्यक्ति को उपग्रह के तल से एक प्रतिक्रिया बल प्राप्त होगा। इस प्रतिक्रिया बल को हम आर से दर्शाएंगे और इसकी दिशा इस गुरुत्वाकर्षण बल के जस्ट विपरीत होगी। इस प्रकार इस व्यक्ति पर जो नेट बल होगा इसे हम लिख सकते हैं G M M dash upon R square minus R. और यह नेट बल ही इस व्यक्ति को पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा करने के लिए अभिकेंद्र बल दे रहा है। तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं नेट बल बराबर अभिकेंद्र बल, तो हम लिखेंगे G M M dash upon R square minus R बराबर M dash V square upon R. बच्चों यहाँ पर जितने वेग से सैटेलाइट मूव कर रहा है उतनी वेग से इसके अंदर की वस्तु या व्यक्ति भी मूव कर रहा है, तो इन दोनों का हमने वेग एक ही लिया है, समान वेग ही लिया है। एक्चुअली इस सैटेलाइट के अंदर जो व्यक्ति है या वस्तु है वो हिलती डुलती अवस्था में हो सकते हैं, उनका अपना वेग भी हो सकता है, लेकिन सैटेलाइट की तुलना में हम लोग उसको नगण्य मान रहे हैं। जैसे बच्चों हम अपनी ही बात करें कि हम पृथ्वी की सतह पर स्थिर नहीं है, हम भी गति कर रहे हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा रहे हैं, लेकिन यदि पृथ्वी के बाहर से अध्ययन किया जाए हमारी गति का, तो हमारी गति उतनी ही मान ली जाएगी कि जितनी पृथ्वी की गति हो। यानी कि हम भी 365 दिन में एक चक्कर लगा रहे हैं सूर्य के चारों ओर, जबकि हमारी भी अपनी गति होती है लेकिन उसको हम नगण्य कर देते हैं। वैसे ही सैटेलाइट के अंदर इस व्यक्ति की भी अपनी गति होगी, लेकिन यहाँ पर हम उसको नगण्य मानते हुए इस व्यक्ति की जो चाल है या वेग है ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करने में, वो उस सैटेलाइट के वेग के बराबर ही ले लेंगे। और इसलिए हमने यहाँ पे लिखा M dash V square upon R. और इस समीकरण में यदि हम एम डैश कॉमन लेते हैं तो ये हो जाएगा एम ब्रैकेट के अंदर G M upon R square minus second term में तो एम डैश था नहीं, तो हमको एम डैश से डिवाइड करना पड़ेगा, एम डैश से डिवाइड कर देंगे, equal to M dash V square upon R. दोनों पक्षों से एम डैश का मान कैंसिल करने पर हमें मिलेगा G M upon R square minus R upon M dash equal to V square upon R. अब इस समीकरण से देखें, समीकरण पहले से यहाँ पर we square upon are का मान है G M upon R square, और इस प्रकार हम देखें इस समीकरण को सरल करने पर हमें मिलेगा G M upon R square minus G M upon R square बराबर आर अपॉन एम डैश. और इस समीकरण से यदि हम देखते हैं तो एम डैश का मान तो ज़ीरो है नहीं, इसका मतलब आर बराबर ज़ीरो होगा। इस तरह से हम देखें कि सैटेलाइट के अंदर यदि कोई व्यक्ति है तो उस पर प्रतिक्रिया बल का मान शून्य हो जा रहा है।
और प्रतिक्रिया बल के कारण ही उस व्यक्ति का भार होता है। तो यदि प्रतिक्रिया बल ज़ीरो है तो उस व्यक्ति का भार भी ज़ीरो हो जाएगा। इसलिए जितने भी एस्ट्रोनॉमर्स स्पेसशिप में ट्रैवल करते हैं, स्पेस स्टेशन में रहते हैं, वो भारहीनता की कंडीशन को महसूस करते हैं। और जब भारहीनता की कंडीशन हो जाती है तो वो हमारी तरह सतह पर खड़े नहीं हो सकते। बहुत ही अलग सा अनुभव है ये भारहीनता की स्थिति को अनुभव करना। हम चाह के भी सीधे नहीं खड़े हो सकते, क्योंकि हम सीधे खड़े हैं क्योंकि हमें एक प्रतिक्रिया बल प्राप्त हो रही है, हमारा एक भार है। लेकिन जब प्रतिक्रिया बल नहीं होती तो हम सीधे खड़े नहीं हो पाते, बल्कि सिकुड़ जाते हैं। ऐसे ही यदि हम किसी रस्सी में किसी वस्तु को बांध दें तो यहाँ पर अगर पृथ्वी में बात करें तो वो नीचे की ओर लटकता है क्योंकि उसका भार होता है। लेकिन अंतरिक्ष में ऐसे ही किसी भी रस्सी में कोई वस्तु को बांध के लटकाया जाए तो उसमें कभी भी तनाव उत्पन्न नहीं होगा, वो तैरते रहेगी। और इस प्रकार अंतरिक्ष में सारी वस्तुएं तैरती रहती हैं, इसलिए उन सभी वस्तुओं को बांध बांध कर रखा जाता है। और ऐसे ही आगे बढ़ने के लिए, मूवमेंट करने के लिए भी बहुत सारे सपोर्ट्स होते हैं, उनको पकड़ पकड़ के ही वो आगे बढ़ते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर गति करते हैं। और जिस तरह से मैं बताते जा रही हूँ, आपके मन में और बहुत सारे सवाल आ रहे होंगे, जैसे क्या वो हमारी तरह सो पाते हैं? हम तो सोने के लिए बिस्तर का इस्तेमाल करते हैं और जाकर एक करवट बदलकर सो जाते हैं। लेकिन जब इंसान तैरता हुआ रहे तो उसे कोई सपोर्ट ही नहीं मिलेगा, वो किस प्रकार वहाँ पर सोता होगा? कभी हम एक साइड सोते सोते थक जाते हैं तो हम करवट बदल के दूसरी साइड कर लेते हैं। तो क्या अंतरिक्ष यात्री भी ऐसे ही करते होंगे? वो किस प्रकार अपना भोजन ग्रहण करते होंगे? क्योंकि यदि हम पानी को भी लें तो जिस प्रकार पानी यहाँ पर ग्लास में भरी हुई रहती है, क्योंकि उसका एक निश्चित भार होता है, वहाँ पर पानी की भी बात करें तो वो इस प्रकार ग्लास में भरी हुई नहीं रह सकती। यदि हम उसको ग्लास में डालने की कोशिश करें तो वो बबल्स के रूप में ऊपर आती जाती है। तो इस प्रकार बच्चों ये भारहीनता की कंडीशन बहुत ही अलग अनुभव है। तो आइए बच्चों, इन अंतरिक्ष यात्रियों के द्वारा शूट किया गया इस वीडियो को हम देखते हैं और इनके अनोखे अनुभव को हम भी महसूस करते हैं।
यह वीडियो अंतरिक्ष में स्पेसशिप में सुनीता विलियम के द्वारा फिल्माया गया है। हम यहाँ देख सकते हैं कि सुनीता विलियम्स, जो कि एक एस्ट्रोनॉट हैं, किस प्रकार अपने एक्सपीरियंस को इस वीडियो की सहायता से आपको शेयर कर रही हैं। हम देख सकते हैं कि वो यहाँ पर ठीक तरह से खड़े भी नहीं हो पा रही, उन्हें खड़े होने का कोई भी सेंसेशन नहीं है। जैसे कि हम जानते हैं कि हम पृथ्वी में इसलिए खड़े हो पाते हैं क्योंकि यहाँ पर ग्रेविटेशनल फोर्स काम करता है, और हम जानते हैं कि इस अंतरिक्ष यान के अंदर वेटलेसनेस की कंडीशन होती है, यानी कि भारहीनता की कंडीशन, इसलिए वो अपने शरीर को किसी भी डायरेक्शन में मोड़ पा रही हैं। और जैसे कि आपके मन में कई सवाल थे कि वो सोते किस प्रकार होंगे, वो चलते किस तरह से होंगे, उनकी एक्टिविटीज कैसे होंगी, इस वीडियो में हम अच्छी तरह से इस चीज को देख सकते हैं।
आइए बच्चों देखते हैं कि वो बता रही हैं कि किस तरीके से वो सोते हैं। या हम देख रहे हैं कि वो ठीक से खड़े नहीं हो पा रहे हैं, इसलिए जब सोने के लिए उनका बेड दिया जाता है तो उस बेड में वो किसी भी डायरेक्शन में सोए, उन्हें कोई भी सेंसेशन नहीं होता। वो खड़े हैं या लेटे हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आइए उनकी जबानी सुनते हैं कि वो खुद बता रही है कि उन्हें कोई भी सेंसेशन नहीं होता।
So I'm inside. It's sort of like a little phone booth, um, but it's pretty comfy. I've got a sleeping bag right here that we sleep in so we don't have a, sort of like a little bit of a cover. We don't fly all over the place. Um, but you know, you can sleep in any orientation. I have it sleeping, feeling like I'm standing up right now, but like you saw, I'm on the floor, but it doesn't matter if I turn over and I sleep upside down. I can't have it, I don't have any sensation in my head that tells me that I'm upside down, so it really doesn't matter. The sleep station is also like a little office. We've got a computer in here. As you can see, we've got a couple little toys. I've got some books. I've got some clothes and other things that make it sort of like home. I'm coming out.
और इसलिए हम देख रहे हैं कि इस अंतरिक्ष यान में किसी भी डायरेक्शन में बेड है। बेड हमारी तरह नहीं है, बस सोने का इंतजाम किया गया है, कुछ गद्दे लगा दिए गए हैं ताकि वो आरामदायक नींद ले सके। वो उल्टा होकर भी सो सकते हैं, वो साइड डायरेक्शन में भी सो सकते हैं, वो नीचे अंदर घुसकर भी सो सकते हैं, जैसे कि हम इस वीडियो में देख रहे हैं। टोटल राउंड एक चक्कर लगाकर भी सोया जा सकता है, क्योंकि अंतरिक्ष में लेटने वाला सेंसेशन होता ही नहीं है। अब आइए हम आगे देखते हैं कि सुनीता विलियम्स बता रही हैं कि वो अंतरिक्ष यान के अंदर किस प्रकार अपने दांतों को साफ करते हैं या फिर किस प्रकार वो कंघी करते हैं। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक बॉक्स नजर आ रहा है और उस बॉक्स के अंदर ब्रशिंग इंस्ट्रूमेंट रखा गया है, यानी कि टूथब्रश है और टूथपेस्ट है, जिसकी सहायता से वो अपने दांतों को क्लीन करते हैं। यहाँ हम देख रहे हैं कि वो किस प्रकार कंघी कर रही है अपने, लेकिन कंघी करने के बावजूद कोई फर्क नहीं पड़ रहा, उनके बाल आसमान में वैसे ही ऊपर की ओर लहरा रहे हैं। अब उन्होंने टूथपेस्ट निकाला, जिस प्रकार हम निकालते हैं, ब्रश को नीचे रखकर पेस्ट को ऊपर रखकर, वो इस तरह से नहीं निकाले, बल्कि ऊपर की ओर उन्होंने दबाया, क्योंकि यहाँ पर ग्रेविटी है नहीं तो टूथपेस्ट नीचे नहीं आएगा। और ये जो बैग है इसमें पानी भरा हुआ है और वो पानी को प्रेस कर कर बाहर की ओर निकाल रही है, टूथब्रश को गीला कर सके। और हम देख रहे हैं कि ये जो पानी है वो भी एक बबल के रूप में आ रहा है। ये सरफेस टेंशन की वजह से है, जो कि वाटर का या किसी भी लिक्विड का अपना एक गुण होता है, इसलिए वो बबल के रूप में आ रहा है।
और ये पानी हम देख रहे हैं कि नीचे की ओर नहीं बह रहा जैसे कि पृथ्वी पर बहता है, क्योंकि यहाँ पर कोई भी ग्रेविटी नहीं है। और बड़ी आसानी से अब वो इस पानी को इस टूथ ब्रश में लेकर अब अपने दांतों को ब्रश कर रही हैं और वो थूक भी नहीं रहे हैं, वो सीधे अंदर की ओर ले रहे हैं, क्योंकि थूकेंगे तो वो नीचे जाएगा ही नहीं, इसीलिए वो अंदर ही ले लिया। और अब देख रहे हैं कि अब अपने मुंह को क्लीन कर लिया उन्होंने टिश्यू पेपर की सहायता से। और यदि इसी प्रकार अंतरिक्ष में कोई भी सामान अंतरिक्ष यान के अंदर गिर जाए तो वो कभी भी नीचे की ओर नहीं आता, या यूं कहे वो कभी गिरता ही नहीं है, बल्कि यूं ही अंतरिक्ष यान में तैरता रहता है। और इस तरह से इस वीडियो में हमने अंतरिक्ष यात्रियों के अनोखे अनुभव को देखा कि किस प्रकार वो अंतरिक्ष यान में अपना जीवन व्यतीत करते हैं। तो है ना बच्चों, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग। तो बच्चों, इस वीडियो में हमने सैटेलाइट के अंदर भारहीनता की कंडीशन को देखा, किस प्रकार ये अंतरिक्ष यात्री इस सैटेलाइट के अंदर तैरते हुए रहते हैं। बच्चों, चंद्रमा भी हमारा प्राकृतिक उपग्रह है, ये भी पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगा रहा है। तो इस पर जब कोई अंतरिक्ष यात्री लैंड करते हैं तो क्या इसी स्थिति में रहते हैं? आइए बच्चों, हम यहाँ पर एक वीडियो देखते हैं जिसमें अंतरिक्ष यात्री किस प्रकार चंद्रमा में चलने का प्रयास करते हैं। तो इस वीडियो में हमने देखा कि चंद्रमा पर जो अंतरिक्ष यात्री हैं वो गति कर पा रहे हैं। हमारी तरह बहुत आसानी से तो गति नहीं कर रहे हैं, पर फिर भी वो गति कर पा रहे हैं। पर अभी तो हमने जाना कि उपग्रह में भारहीनता की स्थिति होती है और चंद्रमा भी आखिर पृथ्वी का एक उपग्रह ही है जो पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगा रहा है, तो फिर इसमें भारहीनता की स्थिति क्यों नहीं है?
क्योंकि चंद्रमा पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह है और चंद्रमा का द्रव्यमान अधिक है। जो उपग्रह कृत्रिम हम बनाकर भेजते हैं उसके द्रव्यमान की तुलना में चंद्रमा का द्रव्यमान अधिक है और इसीलिए इस चंद्रमा का अपना एक गुरुत्व है और इसके कारण इसमें गुरुत्वीय त्वरण भी है और इसी गुरुत्वीय त्वरण के कारण ये वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करता है, यानी कि वस्तुओं को प्रतिक्रिया बल देता है और उसी प्रतिक्रिया बल के कारण ही यहाँ पर भारहीनता की स्थिति नहीं होती, बल्कि वस्तु का भार होता है। और यदि पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण के मान से इसे कंपेयर करें तो चंद्रमा के गुरुत्वीय त्वरण का मान पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण के मान का एक बटे छः गुना है और इसीलिए चंद्रमा में किसी भी व्यक्ति का भार पृथ्वी के भार से एक बटे छः गुना हो जाएगा और इसीलिए चंद्रमा में जो अंतरिक्ष यात्री होते हैं वो हल्के महसूस करते हैं, या यूँ कहें कि उन्हें प्रतिक्रिया बल कम प्राप्त होता है, इसलिए वो हमारी तरह आसानी से नहीं चल पाते, बल्कि वो उचक कुचक कर चलते हैं, यानी कि वो जब चलने का प्रयास करते हैं तो ऊपर की ओर उछल जाते हैं, फिर गुरुत्वीय त्वरण के कारण फिर नीचे आते हैं और फिर उछल जाते हैं। तो इस प्रकार हम चंद्रमा पर अंतरिक्ष यात्रियों की गति देखें तो वह सामान्य ना होकर उछल उछल के होती है। तो इस प्रकार हमने उपग्रह से जुड़े हुए बहुत सारे तथ्यों को जाना। हमने कृत्रिम उपग्रह के कक्षीय चाल के बारे में जाना, उसके पलायन वेग के बारे में जाना, उसकी ऊर्जा के बारे में जाना, कृत्रिम उपग्रह के अंदर भारहीनता की स्थिति को देखा और उससे हमने हमारे नेचुरल सैटेलाइट मून से भी कंपेयर किया। और जब जब हम इन उपग्रहों के बारे में जानते हैं तो हमें इन उपग्रहों के बारे में जानने की जिज्ञासा और भी बढ़ जाती है। भारत ने भी कई कृत्रिम उपग्रहों को बनाया है और ये कृत्रिम उपग्रह अब पृथ्वी के चारों ओर एक निश्चित कक्षा में चक्कर भी लगा रहे हैं। तो आइए देखते हैं बच्चों, इन उपग्रहों का नाम क्या है, इनका निर्माण कब हुआ, ये कौन सी संस्था से लॉन्च किए गए, ऐसी कौन-कौन सी संस्थाएँ हैं जो कृत्रिम उपग्रह बनाती हैं। तो आइए बच्चों, इसके बारे में हम चर्चा करते हैं।
भारतीय कृत्रिम उपग्रहों का परिचय। कुछ प्रमुख भारतीय उपग्रह, पहला है आर्यभट्ट। भारतीय वैज्ञानिकों एवं इंजीनियरों द्वारा निर्मित प्रथम भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट 19 अप्रैल 1975 को सोवियत रूस के प्रक्षेपण केंद्र से छोड़ा गया था। इसका नाम भारत के सुविख्यात खगोलशास्त्री एवं गणितज्ञ आर्यभट्ट के नाम पर रखा गया था। इस उपग्रह का भार लगभग 360 किलोग्राम तथा इसे पृथ्वी के निकट वृत्तीय कक्षा में पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किया गया था।
यह जो आर्यभट्ट उपग्रह छोड़ा गया था, इसके कुल तीन लक्ष्य थे। पहला, वायु विज्ञान प्रयोग, दूसरा, सौर भौतिकी प्रयोग तथा तीसरा, एक्स किरण या एक्सरे खगोलिकी प्रयोग। भास्कर वन एवं टू। भास्कर वन उपग्रह का प्रक्षेपण 7 जून उन्नीस को तथा भास्कर टू का प्रक्षेपण 20 नवंबर सन 1981 को पूर्व सोवियत संघ प्रक्षेपण केंद्र बैकानूर अंतरिक्ष केंद्र इंटरकॉस्मोस प्रक्षेपण यान द्वारा किया गया था। पृथ्वी से इनकी ऊंचाई लगभग 525 किलोमीटर थी। इनका भार लगभग 444 किलोग्राम था तथा इनका जो मुख्य उद्देश्य था वो जल विज्ञान, हिमगलन, समुद्र विज्ञान एवं वानिकी मतलब कि फॉरेस्ट्री के क्षेत्र में भू पर्यवेक्षण अनुसंधान करना था। इन उपग्रहों का नाम भारत के सुप्रसिद्ध वैज्ञानिक एवं गणितज्ञ भास्कराचार्य जी को सम्मानित करने के लिए भास्कर वन एवं टू रखा गया। रोहिणी आर एस वन इस उपग्रह का प्रक्षेपण 10 अगस्त सन उन्नीस को भारत द्वारा निर्मित प्रक्षेपण यान एस एल वी थ्री द्वारा राकेट प्रक्षेपण केंद्र श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से किया गया था। यह एक सुदूर संवेदी उपग्रह मतलब रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट था। बच्चों, सुदूर संवेदी उपग्रह वे होते हैं जो दूर से ही चीज़ों को सेंस कर लेते हैं। इनका काम जनरली अंतरिक्ष से पृथ्वी का जो मुआयना करना, भौगोलिक स्थितियों का जायजा लेना, ये सब होता है। इस उपग्रह का भार लगभग 35 किलोग्राम था। बहुत ही कम वजन का एक उपग्रह था ये। इस श्रृंखला में रोहिणी आर एस टू का प्रक्षेपण 18 जुलाई 1980, Rohini R S D one का प्रक्षेपण 31 मई 1981 तथा Rohini R S D two का प्रक्षेपण 17 अप्रैल उन्नीस सौ तिरासी को किया गया था। इस उपग्रह के प्रक्षेपण का मुख्य लक्ष्य भारत के प्रथम उपग्रह प्रक्षेपण यान एस एल वी थ्री का परीक्षण करना था। इस श्रृंखला में, जिसे I R S श्रृंखला मतलब कि इंडिया रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट कहते हैं, उपग्रहों का प्रक्षेपण अभी भी जारी है। एप्पल, यह भारत का पहला संचार उपग्रह था जिसे भूस्थैतिकी कक्षा में स्थापित किया गया। इस उपग्रह को 19 जून 1981 को फ्रेंच गुआना के कोरू अंतरिक्ष प्रक्षेपण केंद्र से यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के एरियन एरियन फोर प्रक्षेपण यान द्वारा भूस्थिर कक्षा में लगभग छत्तीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किया गया था। बच्चों, जो भूस्थैतिक कक्षा होता है वो एक ऐसा कक्षा होता है जहाँ पर पृथ्वी के किसी खास जगह के ऊपर जो उपग्रह हैं वो स्थिर रहते हैं। वो इसीलिए स्थिर रहते हैं क्योंकि पृथ्वी के घूर्णन काल जितना होता है, उस उपग्रह का परिक्रमण काल भी उतना रखा जाता है। तो इस तरह से पृथ्वी के किसी विशेष जगह के ऊपर, जिस जगह के ऊपर हम रखना चाहते हैं, वो ऐसा प्रतीत होते हैं कि उस जगह के ऊपर वो स्थिर है और इसीलिए इसको भूस्थिर उपग्रह कहा जाता है या भूस्थिर कक्षा में स्थापित उपग्रह कहा जाता है। इस उपग्रह का उपयोग राष्ट्रीय संचार व्यवस्था को आधुनिक बनाने में किया गया। एप्पल से प्राप्त तकनीकी अनुभवों ने इनसेट श्रृंखला के निर्माण एवं विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इनसेट मतलब इंडियन नेशनल सैटेलाइट। इस उपग्रह श्रृंखला का प्रारंभ सन 1982 में किया गया था। इनसेट प्रणाली के प्रथम पीढ़ी में चार उपग्रह INSAT one A, one B, one C और वन डी तथा द्वितीय पीढ़ी में पाँच उपग्रह INSAT two A, two B, two C, two D, two E और तृतीय पीढ़ी में पाँच उपग्रह INSAT three A, three B, three C, three D और थ्री ई और चौथी पीढ़ी में सात उपग्रहों के प्रक्षेपण की योजना बनाई गई है। इस प्रणाली का उपयोग लंबी दूरी के घरेलू दूरसंचार, ग्रामीण क्षेत्रों में उपग्रह उपग्रहों के माध्यम से सामुदायिक दूरदर्शन के सीधे राष्ट्रव्यापी प्रसारण को बेहतर बनाने, मौसम संबंधी जानकारी, वैज्ञानिक अध्ययन हेतु भू सर्वेक्षण, सुदूर संवेदन, सूर्य और अंतरिक्ष से आने वाले विकिरणों के अध्ययन के लिए किया जाता है। भारतीय दूर संवेदी उपग्रह मतलब इंडियन रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट या आईआरएस। इस श्रृंखला के उपग्रह आईआरएस वन ए का प्रक्षेपण 17 मार्च सन 1988 को रूसी प्रक्षेपण केंद्र बैकानूर से किया गया। इसका वजन 980 किलोग्राम था। तत्पश्चात उसी प्रक्षेपण केंद्र से 19 अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे को I R S one B का प्रक्षेपण किया गया था। इस उपग्रह का वजन 904 किलोग्राम था। आगे चलकर भारतीय अंतरिक्ष वैज्ञानिकों ने ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान मतलब कि पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, जिसे शॉर्ट में हम कहेंगे पीएसएलवी का निर्माण किया। इस प्रणाली का जो मुख्य उद्देश्य है वह है प्राकृतिक संसाधनों जैसे मृदा, जल, भूजल, सागर, वन इत्यादि का सर्वेक्षण तथा उनकी सतत निगरानी। इन सब के लिए दूर संवेदी तकनीक का उपयोग किया जाता है।
भूस्थायी उपग्रह अर्थात जियो स्टेशनरी सैटेलाइट, जिसे कि हम शॉर्ट में कहेंगे G sat G S A T. भूस्थायी उपग्रहों के बारे में हम बात कर चुके हैं। तो पीएसएलवी के निर्माण के पश्चात भारतीय वैज्ञानिकों ने भूस्थायी उपग्रह प्रक्षेपण यान geo stationary satellite launch vehicle या शॉर्ट में कहें जीएसएलवी का निर्माण करने में सफलता प्राप्त की। 18 अप्रैल सन 2001 को इस यान द्वारा लगभग एक सौ चौवन किलोग्राम भार के जी सैट वन को श्रीहरिकोटा रेंज आंध्र प्रदेश से प्रक्षेपित किया गया, किंतु यह उपग्रह असफल हो गया। इसके पश्चात 8 मई 2003 को जीएसएलवी डी टू रॉकेट द्वारा लगभग 1800 किलोग्राम भार के जी सैट टू सैटेलाइट का प्रक्षेपण श्रीहरिकोटा रेंज से किया गया। एजुसेट 20 सितंबर 2004 को शिक्षा कार्य के लिए समर्पित पहले उपग्रह एजुसेट को स्वदेशी प्रक्षेपण यान G S L V F zero one की सहायता से भूस्थायी कक्षा में स्थापित किया गया। एजुसेट के माध्यम से शिक्षा से जुड़े कार्यक्रम प्रसारित किए जा रहे हैं। चंद्रयान चंद्रयान वन का प्रक्षेपण 22 अक्टूबर 2008 को श्रीहरिकोटा के ध्रुवीय प्रक्षेपण यान P S L V C one one की सहायता से किया गया था। चंद्रमा पर चंद्रयान टू का भी प्रक्षेपण किया जा चुका है 2023 में। ये जो चंद्रयान है, इसका मुख्य उद्देश्य चंद्रमा की सतह का अध्ययन करना तथा चंद्रमा पर मानव भेजने की योजना की तैयारी करना है।